हेलो दोस्तों, स्वागत है आपकी YouTube channel world of investment trade में। आज मैं बात करूंगा ADANI WILMAR share के बारे में। देख सकते हैं आप स्क्रीन पे ADANI WILMAR, क्या ये MULTIBAGGER बन सकता है। अभी अभी इसका आईपीओ आया था, एक दो महीने ही हुए हैं और ये आईपीओ जो है शुरू में तो उतना बेनिफिट नहीं दिया, लेकिन जब लॉन्च हो गया या फिर जब ये लिस्ट हो गया share market में, उसके बाद ये काफ़ी अच्छा रिटर्न दे चुका है, डबल हो चुका है। तो आने वाले फ्यूचर में इसका क्या होगा, इसका थोड़ा लंबा रहेगा वीडियो क्योंकि ये LONG TERM INVESTMENT के लिए है। ये वीडियो थोड़ा लंबा रहेगा ताकि हम डिटेल में जानेंगे इसके बिजनेस को, आ, इसका फाइनेंशियल भी देखेंगे, इसके फंडामेंटल देखेंगे, इसका टेक्निकल भी देखेंगे, एंड में देखेंगे हमें कैसे इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए और कितने टाइम पीरियड के लिए, वो सब पूरा डिटेल में देखेंगे। तो वैसे ADANI जो ग्रुप है ये काफ़ी फेमस ग्रुप है और ADANI ग्रुप का ये एफएमसीजी वाला सेगमेंट है और ये ADANI जी जो है उन्होंने एफएमसीजी में अपना इन्वेस्टमेंट किया है और ये काफ़ी ग्रो कर रहा है, काफ़ी टाइम से ये कंपनी या फिर ये एफएमसीजी सेक्टर, इनका फॉर्च्यून जो ब्रांड है आप सभी को पता ही होगा, फॉर्च्यून जो ब्रांड है काफ़ी फेमस ब्रांड है। ऑयल तो मैक्सिमम लोगों ने यूज़ किया ही होगा। इसके अलावा भी इनके काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स हैं, तो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं काफ़ी सारे इनके प्रोडक्ट्स हैं, काफ़ी सारे इनके ब्रांड्स हैं, डिफरेंट ब्रांड्स के अंदर ये ये अपना प्रोडक्ट बेचते हैं और काफ़ी सारे नए नए प्रोडक्ट्स ला भी रहे हैं। तो वो पूरा डिटेल में देखेंगे इस वीडियो में। तो सबसे पहले इस कंपनी के बारे में देखते हैं। देखिए कंपनी का बैकग्राउंड देखते हैं। कंपनी का बैकग्राउंड देखेंगे तो जो ये कंपनी है ADANI और WILMAR, ये जो है आ, ये एक कोलैबोरेशन है WILMAR ग्रुप के साथ। ये जो है बेसिकली WILMAR जो है एक सिंगापुर की कंपनी है। आ, आप देख सकते हैं WILMAR इंटरनेशनल, ये सिंगापुर की कंपनी है। इनके साथ इन्होंने कोलैबोरेशन करके चालू किया और 1999 में इन्होंने चालू किया जॉइंट वेंचर करके। और इन्होंने जो ब्रांड एस्टेब्लिश किया है फॉर्चून नाम करके एडिबल ऑयल का, जो कि मार्केट लीडर है, जो कि 20 साल हो गए इसको अभी। अभी देखिए इनका जो ADANI WILMAR AWL का जो क्या क्या चीज़ें ये बनाती है, एडिबल ऑयल बनाती है जो कि 65% है ओवर पोर्टफोलियो का, पैकेज फूड एंड एफएमसीजी बनाती है जो कि 11% है, और इंडस्ट्री एसेंशियल है जो कि 24% है। Out of edible oil, FMCG and package food volume 73% comprises brand sales. The company, uh, the company is mainly known for its wide, wide range of offering in edible oils comprising soybean, sunflower, mustard, rice bran and other, commands highest market share of 18.3% in the category. तो देखिए बेसिकली इनका जो हम सब इसलिए जानते हैं क्योंकि ये एडिबल ऑयल या फिर खाने वाला जो तेल है उसमें बेसिकली ये काफ़ी पॉपुलर है, जिसमें सोयाबीन का है, सनफ्लावर का है, मस्टर्ड का है, राइस ब्रान और बहुत सारे अलग अलग हैं। तो इसमें 18.3 जो परसेंटेज है ओवरऑल मार्केट का ये जो शेयर है ये होल्ड करती है। तो काफ़ी बड़ा पोर्शन लगभग लगभग बीस परसेंट मान सकते हैं, बीस परसेंट के आसपास ये होल्ड करती है। अभी इस ऑयल के अलावा ये क्या क्या रखती है, जैसे व्हीट फ्लोर रखती है, राइस है, पल्सेस है, शुगर है और भी अलग अलग प्रीमियम सेगमेंट के ये ब्रांड रखती है। तो काफ़ी अच्छा इनका पोर्टफोलियो है, काफ़ी अच्छा इनका एफएमसीजी सेक्टर में इनका आ, पकड़ है बोल सकते हैं, तो काफ़ी अच्छा कर रही है। तो ये था उस कंपनी के बारे में। आइए देखते हैं इनके की ट्रिगर्स या की हाइलाइट्स क्या हैं। इन्होंने जो पहला तो ये जो इन्होंने जॉइंट वेंचर किया है अदा WILMAR के साथ, WILMAR एक सिंगापुर की कंपनी है जिसको महारत हासिल है एक ऑयल एक्सट्रैक्शन या फिर उनका रॉ मटेरियल को प्रोक्योर करने में, और ये काफ़ी फेमस है, काफ़ी पहले से है ये सिंगापुर की कंपनी, काफ़ी एक्सपर्टाइज है। तो आ, ये इनको हेल्प करेगा। और इंडिया में जो ADANI जो ग्रुप है इसका नेटवर्क जो है काफ़ी अच्छा है। तो नेटवर्क अच्छा होने से क्या होगा कि ये काफ़ी अच्छा डेप्थ तक पेनिट्रेशन कर सकती है ये कंपनी। तो इनका नेटवर्क के साथ साथ, नेटवर्क अच्छा होने के साथ साथ लॉजिस्टिक्स मतलब जो भी है नेटवर्क के अलावा ये बाकी चीज़ें भी इनकी स्ट्रॉन्ग है ADANI ग्रुप का। तो दोनों का ज्वाइंट वेंचर है, इस कारण से काफ़ी अच्छा कर रहा है। तो एक के पास टेक्नोलॉजी, एक के पास चेन है या फिर बोल सकते हैं नेटवर्क अच्छा है। तो ये जो है जैसे यहाँ पर दिया सेकंड पॉइंट वो भी वैसा ही है जो मैंने आपको बताया, फर्स्ट सेकंड पॉइंट वैसा ही है। और जो फॉर्च्यून ब्रांड है काफ़ी सक्सेसफुल है, अभी लास्ट 20 साल से लीडर है, मार्केट लीडर है एडिबल ऑयल्स में। और ये ब्रांड जो है ये बार बार लोग ये ब्रांड जानते हैं तो बार बार जो है इसको खरीदने की कोशिश करते हैं या खरीदते हैं। और इनके पैकेट फूड इन्होंने चालू किया है 2013 में, जो कि अलग अलग सेगमेंट के हैं, जैसे कि उनका व्हीट फ्लोर है, राइस पल्स है, आ, बेसन है, शुगर है, सोया चंक्स है, रेडी टू कुक खिचड़ी, ये इनके अलग अलग सेगमेंट है या फिर अलग अलग इनके प्रोडक्ट्स हैं बोल सकते हैं। अभी देखिए ये सबसे मेन जो है ये फ्यू मेजर एफएमसीजी प्लेयर है जो पूरे इंडिया में है और इनका ह्यूज डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क है जो कि 5566 डिस्ट्रीब्यूटर है अक्रॉस 28 स्टेट्स और 8 यूनियन टेरिटरीज में है, जो कि 1.6 मिलियन रिटेल आउटलेट है इनके। तो काफ़ी अच्छा नेटवर्क है ओवरऑल, तो यही बोले नेटवर्क अच्छा है, ब्रांड काफ़ी अच्छा है। तो देखिए थोड़े की फाइनेंशियल देख सकते हैं, जस्ट ये ओवरव्यू है। तो देखते हैं नेट सेल्स में देखिए 2019 में और 20 में और 21 में, तो देखिए लगातार इनके जो नेट सेल्स हैं ये बढ़े हैं। उसके बाद एबिटा भी देखेंगे, एबिटा जो है आ, ये भी इसमें भी बढ़ोतरी हुई है उन्नीस, बीस और इक्कीस में। ये नंबर्स है, मैं नंबर्स नहीं बता रहा हूँ लेकिन ओवरऑल बता रहा हूँ मैं। नेट प्रॉफिट देखिए जो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है, थ्री सेवेंटी फाइव था, उसके बाद जो 2020 में 460 हो गया, उसके 2021 में 727 हो गया। तो देखिए ओवरऑल जो ईपीएस, पीई रेशियो, ये सब जो अलग-अलग फैक्टर्स हैं, बट उस डिटेल में नहीं जा रहा हूँ मैं, तीन चार इंपॉर्टेंट चीज़ें। तो देखिए C A G R compound annual growth rate जो कि 19 से लेकर 21 तक, नेट सेल्स 13% से बढ़ा है, एबिटा जो है आठ परसेंट से बढ़ा है, नेट प्रॉफिट जो है सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज़ है 39%, लगभग लगभग 40% के आसपास बढ़ा है। तो ये काफ़ी अच्छा है, इनका फाइनेंशियल जो है काफ़ी अच्छा बढ़ा है, काफ़ी अच्छा है इनका। तो ये एक ग्रोइंग कंपनी है, तो ये काफ़ी अच्छा है, फ्यूचर है इसका। तो ये था थोड़ा फाइनेंशियल, ये, ये जस्ट ओवरव्यू था। देखिए इनके एडिबल ऑयल्स है, एडिबल ऑयल्स इनके जो पोर्टफोलियो का है, एडिबल ऑयल्स है, फूड एंड एफएमसीजी है और इंडस्ट्री एसेंशियल है। तो ये देखिए एडिबल ऑयल्स में क्या है, आ, इसमें जो सोया है, सोया 38% है, पाम जो है 38% है, सनफ्लावर जो है 12% है, मस्टर्ड जो है 8% है, अदर्स जो है 3% है। तो ये एडिबल जो ऑयल है उसका ये दिया हुआ है। अभी देखिए फूड एंड एफएमसीजी में देखिए जो इनका व्हीट फ्लावर है, मतलब गेहूं का जो आटा होता है वो, या फिर गेहूं का पाउडर बोल सकते हैं, जो भी 40% है, राइस जो है 35% है, पल्स एंड बेसन 14% है, सोया नगेट्स एंड वेब जो है 10% है, एफएमसीजी 10% है, 1% है सॉरी। अभी इंडस्ट्री एसेंशियल जो बोलते हैं, इसमें कैस्टर जो है, आ, जो कि अरंडी का तेल बोलते हैं, वो 31% है, ओलियो जो है 19% है, अदर जो है 50% है। तो ये इनका अलग-अलग सेगमेंट का जो है डिस्ट्रीब्यूशन है, आ, मैंने आपको परसेंटेज वाइज बता दिया। अभी देखिए जो ADANI WILMAR जो है इनके 22 प्लांट है टोटल इंडिया में, which are strategically located across 10 state, जो कि 10 क्रशिंग यूनिट्स है, 19 रिफाइनरीज है। Out of 19 refineries 10 are port based to facilitate use of import crude oil, edible oil and reduce transport cost. तो जो 19 में से रिफाइनरीज में से 10 जो है वो पोर्ट है, पोर्ट के पास है, जिससे क्या होगा कि कॉस्ट बचेगा, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट। तो ये काफी अच्छा है, कॉस्ट इफेक्टिव है। While the remaining are typically located in the hinterlands in proximity to raw material production base to reduce the storage cost. तो जो रॉ मटेरियल जहाँ पर है उसके पास में इनका, आ, इनका जो प्रोडक्शन बेस है, तो उससे क्या होगा कि इनका स्टोरेज कॉस्ट बच जाता, बच जाता है। और in addition to the 22 plant, it also uses 36 leased tolling units in India which provide additional manufacturing capabilities. तो 22 प्लांट के अलावा इनके पास 36 जो है लीज यूनिट है जहां से ये मैन्युफैक्चर करते हैं।
अब थोड़ा देखते हैं इंडस्ट्री का थोड़ा ओवरव्यू, जो ओवरऑल इंडस्ट्री है ये सेगमेंट का वो कैसा है। देखिए, the size of total food and grocery retail market in India is estimated at 39.5 lakhs crore in financial year 20। तो 39.5 मतलब 40 लाख करोड़ के आसपास टोटल जो है इसका फूड एंड ग्रोसरी रिटेल का मार्केट है। अभी देखिए जो पैकेज फूड रिटेल मार्केट है वो आ, करीब 15% या फिर 6 लाख करोड़ का एस्टिमेटेड है, जो कि the Indian retail market is mainly dominated by unbranded and loose product like fresh fruits, vegetables, loose staples, fresh and unpack, uh, unpackaged dairy and meats etcetera. However the noteworthy point is that the package food, अभी देखिए जो है बहुत सारे अनब्रांडेड है लूज प्रोडक्ट, तो अभी धीरे धीरे जो है ब्रांडेड में आ रहा है, तो ठीक है वो बाकी डिटेल बाद में देखेंगे। बट अब यहाँ इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, the food market is growing almost double the pace of overall food retail category. तो जो फूड मार्केट है मतलब पैकेट फूड बोल सकते हैं, वो जो है डबल पेस से बढ़ रहा है रिटेल के कंपेयर में। तो is expected to gain a market share of 17% by financial year 25 from the share of 14% in financial year 15। तो 14 से लेकर के 17% फाइनेंशियल ईयर 25 में हो जाएगा इनका। और to, to reach the size of more than 10 lakh crore, okay ये अमाउंट बताया, ठीक है। This growth has benefited from the pandemic. Pandemic में आप सबको पता है कि लोग, अ, काफ़ी पैकेट फूड या फिर घर ही में थे तो काफ़ी कंज्यूम किया है, तो ये काफ़ी इनको बेनिफिट हुआ है इस चीज़ से बोल सकते हैं। The health concern and limitation in movement due to Covid have accelerated the growth of packaged food products which offer consistent and assure quality along with the convenience. तो ये वही है, कोविड के कारण से इनको थोड़ा हेल्प मिला, इनका ग्रोथ ज़्यादा हुआ है। अब package food retail market in India in lakhs, अच्छा ठीक है, ये तो ठीक है। अभी देखिए जो आपको ये इंपॉर्टेंट जो डेटा है, ये देखिए, ये data package foods retail market in India in lakh crore ये दिया हुआ है। देखिए फाइनेंशियल ईयर 15 में 3.8 था, जो कि 10% सी ए जी आर से बढ़ा, अ, 2020 में ये 6 हो गया और फिर 11% से बढ़ा और 2025 तक 10.1 होने का है, तो ऑलमोस्ट डबल के आसपास समझ सकते हैं हम, तो ये डबल होते जा रहा है। तो ये पैकेज फूड, अ, की बात हो रही है ये, तो ये काफ़ी अच्छा डेटा है, इससे ये समझ आता है कि जो है ग्रोइंग है अभी ये, और ये सेक्टर ग्रोइंग है, तो ये चांसेस हैं कि ये, अ, प्रॉफिट अच्छा कमाएगा ये सेगमेंट या फिर ये एफएमसीजी सेक्टर ADANI का। अभी देखिए, अ, sub segment within the package foods, तो ये थोड़ा इंपॉर्टेंट डेटा है, आप इसको थोड़ा समझेंगे तो ज़्यादा और समझ आएगा इसके बिजनेस के बारे में। देखिए जो पैकेज फूड डेयरी जो है फ्रेश है, आ, वो करीब, अ, दो बीस से 2025 तक 12% से ग्रो होगा। जो पैकेज मीट है वो 6% से ग्रो, ग्रोथ होना है। पैकेज स्टेपल्स जो कि एडिबल ऑयल है 6.6% से। पैकेज स्टेपल्स अदर जो है, आ, ये करीब कितने से होगा, आ, आ, ये होगा करीब 15% से। Other package process package food जो है ये 13% से होगा। पैकेज बेवरेजेस जो है 10% से होता। तो ओवरऑल यदि देखेंगे टोटल 11% के आसपास 2020 से लेकर के 2025 तक होगा। तो ये पैकेज फूड का है, ये इंपॉर्टेंट डेटा है, इससे ये समझ आता है कि किस तरीके से इसका ग्रोथ होने वाला है। अभी देखिए, the penetration of packet food is limited in Indian household annual per capita of all on all categories. Packet food in India is estimated to be 4,650, which is much lower than compared to China at 16,000 and the US at more than one lakh twelve thousand five hundred. So US और चाइना से अभी इंडिया जो है पीछे है पैकेट फूड में बोल सकते हैं हम। Over the year, essential kitchen commodities such as edible oil, wheat flour, rice, pulses, sugar, dairy has been largely handled by players focused within the specific segment. तो ठीक है, ये तो ठीक है। अभी जो for example rice exporter, sugar mills, oil refinery, flour mills and dairy cooperative operates in specific segment. The spent on essential commodities accounts for 23% of total spent on food and uh, beverages. तो uh, ये जो है uh, जो कि अमाउंट होगा 39.5 lakh crore, thereby presenting an opportunity size of 9 lakh. तो ये अपॉर्चुनिटी है ओवरऑल जो है इसमें बहुत ज़्यादा ओवरऑल ये है कि देखिए अभी यूएस और चाइना में काफ़ी बड़ा है ये जो पैकेट फूड है, और इंडिया में अभी ग्रो हो रहा है, तो आने वाले टाइम में ये काफ़ी ग्रो होगा, यही बता रहे हैं ओवरऑल जो है। तो ये काफ़ी अच्छा सेगमेंट है इनके लिए ग्रो होने का। तो ये हो गया ये ओवरऑल। अभी देखिए कुछ और इंपॉर्टेंट डेटा है, edible oil retail market in India in lakh crore. तो इसका देखेंगे फाइनेंशियल ईयर 2015 में 1.3 था, 2020 में 1.8 हो गया, 2021 में 1.9 और 2025 तक ये 2.4 हो जाएगा। तो काफ़ी धीरे धीरे करके ये बढ़ता जा रहा है। अभी देखिए इंपॉर्टेंट जो डेटा है इसमें ये भी इंपॉर्टेंट है। देखिए 2015 में जो ब्रांडेड था 83% था, 17% अनब्रांडेड था। वही 2020 में ये 83 से बढ़ के 87% हो गया जो है ब्रांडेड। तो अनब्रांडेड जो चीज़ है इसको धीरे धीरे करके ये एक्वायर कर रहा है। फिर ये 2025 तक ये 90% हो जाएगा और 10% ही बच जाएगा अनब्रांडेड। तो ये काफ़ी अच्छा है, धीरे धीरे करके ये ग्रो हो रहा है। तो देखिए जो मेन, देखिए इनके पास तीन सेगमेंट है। एक तो सोया चंक्स जो है, कैस्टर ऑयल है और ओलियो केमिकल है। तो तीनों सेगमेंट का देखते हैं थोड़ा डिटेल में। देखिए जो सोया चंक है ये जो ओवरऑल मार्केट है इंडिया में 2000 करोड़ का है, बहुत ब्रांडेड एंड अनब्रांडेड का है। और जो overall soya market is expected to reach the excess of 3400 growing at a C A G R eleven percent, eleven percent से ये तो मतलब 2000 से ये 3500 करोड़ हो जाएगा।
और the total market branded soya chunks is 1000 crore nationally, with West Bengal having a market share of more than 1000 crore, third of total size, sorry. तो अकेला वेस्ट बंगाल ही काफी बड़ा कंज्यूमर है बोल सकते हैं। The growth in branded market is expected to outpace growth of overall category. तो ब्रांडेड जो है ये बढ़ता जा रहा है अनब्रांडेड के कंपेयर में, और अनब्रांडेड जो है कम होते जा रहा है। तो ये जो with a C A G R of 14%, तो 14% से ये ग्रो हो रहा है। The branded market is expected to almost double in the coming 5 years and command a market share of close to 55% then. Currently Ruchi Soya, तो रुचि सोया भी मार्केट लीडर है, 40% है। ADANI WILMAR का 18% है, इमामी एग्रोटेक का 5% है। ये तीन मेजर प्लेयर हैं जो पूरे सोया चंक को कैटर करते हैं इंडिया में। अभी जो कैस्टर ऑयल है, अरंडी का जो तेल बोलते हैं, उसका देखते हैं। It, it, India is the largest manufacturer and exporter of castor oil in the world and is responsible for 88% of total global export. तो मतलब बोल सकते हैं ये मार्केट इंडिया में ही मेन मार्केट है बोल सकते हैं, जो यहाँ पर बनता है कैस्टर ऑयल और ये एक्सपोर्ट करते हैं। So the major trading partner in the sector are China, Europe, Thailand, Japan, US. India produce 8.3 lakh metric ton of castor oil in financial year 2020. This is expected to reach 11.6 lakh metric ton by financial year 25, growing at a CAGR of 7%. In terms of value, the market is at 8,745 crore, expected to reach one thousand, uh, 12,910 crore by financial year 25, जो कि ग्रोइंग कर रहा है eight point C, eight point one C A G R से। तो ओवरऑल देखिए ADANI WILMAR has the market share of highest market share of 26% by volume, तो ये काफी बड़ी बात है। तो ओवरऑल जो देख सकते हैं कैस्टर ऑयल जो है ये मार्केट इंडिया जो है ये मार्केट लीडर है। और जो ओलियो केमिकल है जो इंडिया का वो कितना है फाइनेंशियल ईयर 2020 में देखिए Indian oleo chemical industry size was estimated at 16 lakh metric ton, growing at a CAGR of 5.9%. It is expected to reach 21.3 lakh metric ton by financial year 25. तो ये काफी तेजी से बढ़ने वाला है, 16 से 22 मान के चल, चल सकते हैं या 21। So the three main product segment of oleochemistry industries, fatty acids, fatty alcohols और ग्लाइसरॉल, ये तीन जो है इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन में काम आते हैं, जो कि, आ, जो कि market is dominated by four key customer segment, pharmaceutical, personal care, food beverage, soap, detergent, polymers. ADANI WILMAR is the largest manufacturer of stearic acid, glycerine, soap noodles in India. तो ये तीनों सेगमेंट में काफी अच्छा कर रही है ADANI WILMAR।
तो देखिए अगला जो है, अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट है इनका जो strong raw material sourcing capabilities है, मतलब कि ये जो रॉ मटेरियल जो है ये काफ़ी कंट्री से या फिर अलग-अलग जगह से ये लोग रॉ मटेरियल लेते हैं, तो ये लोग रॉ मटेरियल का प्रॉब्लम नहीं होगा इनको ओवरऑल जो है, क्योंकि ये WILMAR ग्रुप के साथ कंबाइन होकर काम करते हैं। तो WILMAR जो है काफ़ी स्ट्रांग है, या इनकी स्ट्रेंथ है बोल सकते हैं, और ये काफ़ी टाइम से WILMAR ग्रुप जो है इस बिजनेस में है और उनको काफ़ी एक्सपीरियंस है और वो काफ़ी एक्सपर्ट हो चुका है इस चीज़ में। तो देखिए यहाँ पर दिया है, अभी देखिए since A W imports A W L imports a significant portion of raw material in bulks, its market leadership has facilitated its source raw material from across the globe from top suppliers. तो पूरे ऑल ओवर वर्ल्ड से ये सप्लाई लेता है, मतलब कि रॉ मटेरियल लेता है। अभी देखिए was largest player raw material financial year 20, uh, which provided better bargaining power to source raw material at favorable terms. तो देखिए ये भी इंपॉर्टेंट है, आप बार्गेनिंग कर सकते हैं अपने रॉ मटेरियल के लिए, क्योंकि ये काफ़ी बड़ा सप्लायर है, मतलब कि काफ़ी बड़ा लेता है रॉ मटेरियल बाकी जगह से, तो बार्गेन कर सकते हैं। अभी WILMAR group being largest palm oil supplier globally also bodes well for the company as it provides competitive edge with almost 30% of AWL import source from it. So ये भी इनका पार्टनर है, तो ये काफ़ी अच्छा आ, आ, ये पार्टनर बन करके काफ़ी अच्छा सप्लाई भी करता है, ये जैसे दिया 30% जो है। अभी देखिए इसके अलावा the company also benefits from market intelligence on price movement in international market from WILMAR group to manage its price risk associated with raw imports of raw materials. तो WILMAR ग्रुप क्योंकि इनका पार्टनर है और वो काफ़ी एक्सपीरियंस है, तो जो इंटरनेशनल मार्केट से जो प्राइस का फ्लक्चुएशन होता है रॉ मटेरियल का, वो अच्छे से मैनेज कर पाते हैं, तो ये काफ़ी अच्छा है इनके साथ ये जो पॉइंट है। अगला जो है extensive pan India distribution network. तो जो ADANI ग्रुप का है वो इंडिया में काफ़ी अच्छा नेटवर्क है डिस्ट्रीब्यूशन का, क्योंकि देखिए रॉ मटेरियल के लिए WILMAR काम कर लेता है और डिस्ट्रीब्यूशन के लिए ADANI ग्रुप काम कर लेता है, तो दोनों मिलके काफ़ी अच्छे पार्टनर है। तो अपने अपने जो वीकनेस एरिया है उसको स्ट्रेंथ बना दिया इन्होंने एक दूसरे के साथ मिलके पार्टनरशिप करके, तो काफ़ी अच्छा है। तो देखिए यहाँ पर जैसे दिया है अभी 5566 डिस्ट्रीब्यूटर है 28 स्टेट्स में, जो कि 8 यूनियन टेरिटरीज में है, 1.6 मिलियन रिटेल आउटलेट्स हैं, आउटलेट्स है, 35% retail outlets in India as a financial year 21। और इसके 85 डिपोट्स हैं, स्टोरेज स्पेस जो 1.6 मिलियन स्क्वायर फीट का है, और काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स को ये मैनेज कर लेता है। और अभी जो है इनके जो ऑनलाइन जो है फॉर्च्यून ऑनलाइन करके है, जो अपने अपने खुद के फॉर्च्यून के जो प्रोडक्ट्स हैं उसको बेचने के लिए, और फॉर्च्यून मार्ट करके जो है ये फिजिकल स्टोर्स हैं, वो काफ़ी जगह सिटीज में भी खुले हैं, काफ़ी जगह खुलना बाकी है, और ये काफ़ी तेज़ी के साथ जो है ऑल ओवर जो इंडिया है काफ़ी तेज़ी के साथ फैल रहे हैं, और रीजनल प्लेयर के साथ ये अनब्रांडेड सेक्टर जो है उसको धीरे धीरे कैप्चर कर रहे हैं। अभी देखिए 33% growth in number of distribution from financial year 19 to 21।
तो ये काफ़ी अच्छा है, तो काफ़ी तेज़ी से इनका नेटवर्क बढ़ रहा है, अ, ADANI ग्रुप का। और this will increase overall availability as well as improve the brand value. तो ये दो इंपॉर्टेंट चीज हुआ, एक तो जो रॉ मटेरियल का, उम, सोर्सिंग कैपेबिलिटीज और ऑल ओवर इंडिया जो है इनका डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क है। अब देखिए बैकवर्ड एंड फॉरवर्ड इंटीग्रेशन, तो इसका मतलब क्या है, देखिए यहाँ पर दिया most of AWS crushing units are fully integrated with refineries to refinery crude oil produce in house. तो खुद ही ये सब चीज प्रोड्यूस करते हैं, ये इसका कहने का मतलब है। It further derive de oil cakes from crushing and use palm stearin derived from palm oil refining to manufacture oleochemical products such as soap noodles, stearic acid and glycerin, which are used in production of soaps and hand wash. तो देखिए जिसका जो वेस्ट प्रोडक्ट निकल, निकलता है उसको भी ये लोग अलग-अलग तरीके से यूज कर लेते हैं और उसको बेच, बेच लेते हैं। तो ये काफ़ी अच्छी बात है, जिससे क्या है प्रॉफिट होता है। अभी देखिए its plant in Mundra end to end integrated plant where it produces vanaspati, margarine, oleochemical products, soap bars with raw material from refinery process. So the company has integrated manufacturing cap capacities of edible oil and packaged food at the same location. Such integrated manufacturing infrastructure has enabled the company to share supply chain, storage facilities, distribution network and experienced manpower among different products and reduce the overall cost of processing and logistics. Some of the examples of such integration are, uh, besan units at edible oils in Alwar, Nagpur and Neemuch, pulse and besan soya chunks edible oil at Haldia, a rice unit at, uh, castor oil plant in Mundra, soya value added products such as crushing unit in Vidisha, a margarine unit refinery in Krish-, Krishnapatnam. तो ओवरऑल देखिए ये यही है कि, अ, जो इनका जो खुद ही ये लोग ऑयल प्रोड्यूस करते हैं, उसका जो वेस्ट निकलता है उसको भी यूज करके उसको भी बेच लेते हैं। और इनके अलग-अलग प्लांट्स ऑल ओवर इंडिया में अलग-अलग प्रोडक्ट्स के लिए अलग-अलग प्लांट्स ये दिया हुआ है। तो ये है। अभी देखिए expansion geographically presence through acquisition, तो ये, ये काफी अच्छा है, एक्वायर करके जो है, अ, धीरे-धीरे करके ये बड़ा हो रहा है। तो एक एग्जांपल है इनका। तो क्योंकि देखिए एक्विजिशन बहुत जरूरी है, कंपटीशन है, तो धीरे-धीरे एक्सपेंड करके ये काफी बड़े प्लेयर बन जाएँगे। ऑलरेडी बहुत बड़े प्लेयर हैं और, और भी बड़े बनते जाएँगे धीरे-धीरे। तो देखिए बांग्लादेश एडिबल ऑयल करके है, उसको इन्होंने एक्वायर किया है, जो मार्केट लीडर है बांग्लादेश का, उसको उन्होंने कर दिया। इससे क्या धीरे-धीरे करके अपना एक्सपेंड कर रहे हैं। अभी देखिए acquire brands, it also seeking to acquire brands and business from food and FMCG companies which help expand its products and brand portfolio, increase the manufacturing capabilities and distribution access. तो ये काफी अच्छा है, मतलब सीधी सी बात है, एक्वायर करके धीरे-धीरे बढ़ते जाएँगे। अभी देखिए की रिस्क एंड कंसर्न्स, तो की रिस्क क्या क्या है, चार की रिस्क है। कोविड नाइनटीन से जो एडवर्स इफेक्ट हुआ है एडिबल प्राइसेस, मतलब ऑयल के प्राइसेस को, खाने वाले ऑयल का, वो है पहला। दूसरा जो है रॉ मटेरियल और प्राइस का फ्लक्चुएशन होता है वो। तीसरा जो है हेवीली ये केवल ऑयल बिजनेस में है। और चौथा जो है इसका जो स्टिफ कंपटीशन है की कैटेगरीज, मतलब कि ये जो कैटेगरी में है, मतलब ऑयल वाला बिजनेस या एफएमसीजी में, ये इसमें बहुत कंपटीशन है। तो देखिए अब धीरे धीरे थोड़ा डिटेल में जाते हैं। देखिए कोविड नाइन्टीन का जो एडवर्स इफेक्ट हुआ है तो ऑयल प्राइसेस में, तो देखिए जब मैं भी फॉर्च्यून का ऑयल यूज़ करता हूँ तो पहले ये करीब 120-130 रुपये पैकेट मिलता था एक लीटर का। अभी जो है रे कोविड के कारण से अभी रेट जो काफ़ी बढ़ गया है, तो दो सौ रुपये हो गया, दो सौ दस, दो सौ बीस ऐसे रेट हो गए हैं। तो इससे होगा क्या, जो काफ़ी सारे जो लोग अफोर्ड नहीं कर सकते वो लोग जो है इस, इस ऑयल से जो है नीचे शिफ्ट हो जाएंगे, मतलब कुछ और ब्रांड में चले जाएंगे। तो इसके, इससे क्या होगा, इनके वॉल्यूम या प्राइसेस या ग्रोथ में थोड़ा इम्पैक्ट पड़ सकता है। तो ये एक की रिस्क है। अभी dependency on imported raw material and price fluctuation, तो देखिए ये क्योंकि इंपोर्ट करता है अपने रॉ मटेरियल, जैसे कहाँ कहाँ से इंपोर्ट करता है तो हम लोग देख सकते हैं। ये देखिए soybean oil is imported from Argentina, Brazil, unrefined oil from Ukraine and Russia, palm oil from Indonesia, Malaysia. और it also sources wheat, paddy, oil seeds domestically either directly from farmer और through agents on behalf of them. The price and availability of such material depends on several factors beyond the company's control, like production levels, market demand, trade, uh, restriction, as well as seasonal variation. It also does not have long-term supply contracts with any of the raw material suppliers and typically places order with them in advance of an anticipated requirement. Thus, the company is always at a risk to produce raw material that too at reasonable price. This could adverse affect both AW operation as well as company overall business. तो ये है इनका प्राइस फ्लक्चुएशन होता है रॉ मटेरियल का, जो है अलग अलग कंट्रीज से लेते हैं और फार्मर से लेते हैं, तो ये खुद उनके कंट्रोल में नहीं रहता, तो ये प्राइस का और रॉ मटेरियल का फ्लक्चुएशन, तो एक ये भी एक बहुत बड़ा रिस्क है। अभी देखिए हैवी रिलायंस ऑन एडिबल, तो देखिए जो खाने का जो तेल है फॉर्चून का, ये केवल इनका पोर्टफोलियो का करीब जो है 82% जो है ये ओवरऑल पोर्टफोलियो का 82% है, तो ये काफी ज्यादा हाईली कंसंट्रेटेड है ये कंपनी, केवल ऑयल पे बहुत ज्यादा डिपेंडेंट है। तो क्योंकि यदि एक भी किसी भी प्रोडक्ट पे डिपेंडेंट है और उसमें कुछ प्रॉब्लम आ जाए तो एक बहुत बड़ा रिस्क होता है उस कंपनी के लिए। तो देखिए ये दो हज़ार उन्नीस में 75% था, 2020 में 80%, अभी 2021 में 83, 82, 83% हो गया, तो हैवीली ये कंसंट्रेटेड है। अभी स्टीफ कंपटीशन इन की कैटेगरीज, तो देखिए इस कैटेगरी जो एफएमसीजी सेक्टर है या ऑयल जो बिजनेस है इसमें हैवीली कंपटीशन है, क्योंकि देखिए लोकल प्लेयर आते हैं, रीजनल प्लेयर आते हैं और इंटरनेशनल प्लेयर आते हैं, तो ये बहुत ज़्यादा कंपटीशन वाला है बिजनेस। और जो देखिए यहाँ पर एक और दिया है, due to low entry barriers, AW also faces competition from new entrants, especially at rural and semi-rural areas who have more flexible in responding to changing business and economic conditions. तो जो लोकल प्लेयर है इजीली compete कर देते हैं इनसे, तो ये भी एक रिस्क है। तो ये आपको मैंने चार रिस्क बता दिया। अभी चलते हैं थोड़ा देखिए इंपॉर्टेंट डेटा पे। देखिए वीट फ्लोर में ये नंबर दो प्लेयर है इंडिया का, जो कि 4.4 मार्केट शेयर है।
बासमती राइस जो नंबर तीन है इंडिया का 7.2 परसेंट मार्केट शेयर है। सोया नगेट जो है नंबर दो इंडिया का 18 परसेंट मार्केट शेयर है, तो काफ़ी अच्छा है इस कंपनी के लिए। अभी देखिए इंपॉर्टेंट जो डे, डेटा है 2016 से लेकर 2021 तक करीब करीब 30 परसेंट सी ए जी आर से ये बढ़ा है, तो काफ़ी अच्छी बात है। वॉल्यूम देखिए एक सौ अठारह one thousand one lakh eighteen thousand twenty two metric ton था वॉल्यूम, और जो 2021 में बढ़ करके four lakh seventy one thousand three seventy five metric ton हो गया। रेवेन्यू के टर्म्स में देखेंगे 577 करोड़ था 2016 में, और 2021 में ये हो गया 1907 करोड़, तो काफ़ी बड़ा जंप हुआ, तो चार गुना मान के चल सकते हैं इनका रेवेन्यू जंप हुआ है, तो काफ़ी अच्छी बात है। 2016 में देखिए इनका सोया नगेट्स 21 परसेंट था, राइस 60 परसेंट था, बेसिन बेसन 20 परसेंट था। अब ये बढ़ करके क्या हो गया है अलग अलग सेगमेंट देखिए, शुगर तीन परसेंट हो गया, wheat flour forty percent, rice thirty five percent, besan pulses fourteen percent, soya nuggets eight percent, तो ऐसा इनका डिस्ट्रीब्यूशन हो गया है। तो आप चाहे तो ये देख सकते हैं डेटा आराम से, मैंने आपको बता दिया हाई लेवल। अभी न्यू प्रोडक्ट ये लॉन्च कर रहा है, जैसे फॉर्च्यून पोहा हो गया, फॉर्च्यून खिचड़ी हो गया, फॉर्च्यून टोटल बैलेंस ऑयल, ये नए प्रोडक्ट ला रहे हैं। तो जैसे हिंदुस्तान यूनिलीवर है वो भी वही काम करता है, नए प्रोडक्ट्स लाते रहता है, क्योंकि इस सेक्टर में आपको यदि प्रॉफिटेबल रहना है तो नए नए प्रोडक्ट्स लाते रहने पड़ेंगे, क्योंकि एक बार प्रोडक्ट का आपका ब्रांड वैल्यू बन गया तो प्रोडक्ट धीरे धीरे करके अपने आप बिकते जाते हैं। तो इनका काफ़ी टाइम से है, ट्वेंटी ईयर्स से है ये ऑलरेडी मार्केट में, तो इनकी ब्रांड वैल्यू बन चुकी है। अब धीरे धीरे करके ये अपने नए नए प्रोडक्ट ला रहे हैं, तो आगे चल के ये काफ़ी बेनिफिट होगा ये कंपनी के लिए, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। अभी देखिए अगला जो चीज़ है, continued expansion of distribution network into exclusive D to C channels. तो देखिए ऑनलाइन फ्यूचर ऑनलाइन जो खुद के ऑनलाइन पोर्टल निकाला हुआ है, अभी 25 सिटीज़ में लाइव है, 100 का टारगेट कर रहे हैं कि 100 और सिटीज़ में ये करेंगे, और केवल फॉर्च्यून ब्रांड का ही एक्सक्लूसिव बेचते हैं। फॉर्च्यून फूड्स एक्सक्लूसिव वेबसाइट है, इसके फूड्स के अलग अलग फूड्स हैं। अभी देखिए फॉर्च्यून मार्ट ये फिजिकल स्टोर है, अभी 18 आउटलेट्स हैं और 100 और ऐड करेंगे, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और फॉर्च्यून जो बिजनेस है अभी करंटली 16 सिटीज़ में, जो बी टू बी मतलब बी टू बी ऐप के थ्रू किराना जो स्टोर होते हैं उनके थ्रू 16 सिटीज़ में है, अभी आप बाकी सिटीज़ में भी धीरे धीरे करके आएंगे। तो ये सभी जगह को अपने पूरे बिजनेस को, मार्केट को काफ़ी एक्सपेंड कर रहे हैं। आने वाले टाइम में काफ़ी अच्छा हो इनका स्कोप है, काफ़ी अच्छा दिमाग लगा रहे हैं। और देखिए सबसे मेन जो इनका स्ट्रेटेजी कैसा है, ये धीरे धीरे growing the staples basket by launching new products, तो नए नए सेक्टर में, नए नए मार्केट में, नए नए एरियाज में घुसते जा रहे हैं। धीरे से डेयरी प्रोडक्ट में भी आ जाएंगे और ये काफ़ी अच्छी स्ट्रेटेजी इनका। अभी देखिए leveraging existing and build new distribution, तो ये सब में डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क जो है फैलाना बहुत जरूरी है। तो ये धीरे धीरे करके देखिए एक्सपेंड करेंगे और इनका ये प्लानिंग भी है। तो ये इनका इंपॉर्टेंट फैक्टर्स था, ये फिर इंपॉर्टेंट टाइम वो थे पॉइंट्स मैंने आपको बताया। अभी चलते हैं थोड़ा इसके टेक्निकल, फाइनेंशियल और हमें क्या करना चाहिए लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म में, वो सब देखते हैं।
तो देखिए ये मेरा यूट्यूब चैनल है world of investment trade W I T. यहाँ पर मैंने प्लेलिस्ट बनाया हुआ है। प्लेलिस्ट जो है ये देख सकते हैं, फंडामेंटल एनालिसिस स्टॉक वाले थोड़े लंबे वीडियोस हैं, LONG TERM INVESTMENT के लिए हैं। जो लोग LONG TERM INVESTMENT करते हैं उनके लिए आप चाहे तो ये देख सकते हैं। इंडिकेटर स्ट्रेटजी उनके लिए जो शॉर्ट टर्म या फिर intraday करते हैं। आईपीओ रिलेटेड वाले इसमें है। ट्रेडर या इन्वेस्टर कौन ज़्यादा पैसा कमाता है उस टाइप से जनरल वीडियो इसमें है। म्यूचुअल फंड से रिलेटेड इसमें है। स्टॉक न्यूज़ बेस्ड वाले क्यों न्यूज़ के कारण से बढ़ रहा है घट रहा है उस टाइप की वीडियो इसमें है। तो आप चाहे तो ये वीडियो देख सकते हैं, ये प्लेलिस्ट देख सकते हैं। और जिन्होंने भी ये चैनल Subscribe नहीं किया है चैनल को Subscribe कर सकते हैं। ये था मेरे YouTube channel world of investment trade. आइए चलते हैं इसको थोड़ा फाइनेंशियल और, अ, शेयर होल्डिंग पैटर्न देखेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं फाइनेंशियल में। देखिए फाइनेंशियल में अभी ये क्वार्टरली डेटा अवेलेबल है तो वही मैं बता रहा हूँ, बाकी जो डिटेल है जैसे बाद में आएगा तब हम लोग बाद में भी देख सकते हैं। सबसे पहले रेवेन्यू के टर्म्स की बात करते हैं। दिसंबर 2021 में 13,763 करोड़ का इनका रेवेन्यू था। नेट प्रॉफिट देखिए 240 करोड़ का दिसंबर 2021 में। अर्निंग पर शेयर देखिए दिसंबर 2021 में 2.11 EPS है, तो ये ओके ओके है। अभी देखिए शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करते हैं। प्रमोटर के पास कितना है? प्रमोटर के पास 87.94 मतलब 88% है। एफआई के पास कितना है? एफआई के पास के 2.89% है। डीआई के पास कितना है? माइनस टू पॉइंट एट नाइन, तो डीआई ने घटाया। पब्लिक वाइज देखिए यहाँ पर कोई भी डेटा अवेलेबल नहीं है, तो मेनली प्रमोटर के पास ये शेयर्स है। तो ये था इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न फाइनेंशियल और ये मेरा यूट्यूब चैनल। अभी सबसे मेन जो है टेक्निकल की बात करते हैं। टेक्निकल देखिए सबसे पहले तो बात है कि इसने एक रेजिस्टेंस का जो लेवल था 417 का, उसको इसने ब्रेक कर दिया है और उसके बाद से देखिए पिछले 4-5 सेशन में काफ़ी तेज़ी से भागा है। तो अभी ये लास्ट सेशन में 5% का अपर सर्किट इसने लगाया और अभी आने वाले चा-, चांसेस हैं आने वाले दिनों में काफ़ी तेज़ी से भागेगा भी। अभी जब देखिए ये जब आईपीओ अभी आया था रिसेंटली, तो रिस-, जब लॉन्च हुआ था 8 फरवरी के 2022 को लॉन्च हुआ था और ये प्राइस पे लॉन्च हुआ था 228 पे ये ओपन हुआ। उसके बाद से देखिए उसने पैसा डबल कर दिया ऑलमोस्ट, मान के चल सकता है। और वैसे भी ये शेयर लॉन्ग टर्म के लिए है, आप इसे लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करें, काफ़ी अच्छा शेयर है। 5 साल 10 साल 20 साल इस टाइप के टाइम होराइजन के लिए आप इसे होल्ड कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा शेयर है, लॉन्ग टर्म में तो अच्छा देगा ही देगा। तो अब ये LONG TERM INVESTMENT वाला शेयर है और मैंने ये थोड़ा लंबा वीडियो बनाया है क्योंकि ये LONG TERM INVESTMENT के लिए है। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा, वीडियो को लाइक डिसलाइक कर सकते हैं, चैनल Subscribe नहीं कर Subscribe कर सकते हैं और कमेंट में भी लिख सकते हैं आपको ये वीडियो कैसा लगा और किस, आ, अगले किस टॉपिक या कौन से शेयर में आपको वीडियो चाहिए, आप कमेंट में भी लिख सकते हैं। और आप इस शेयर में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, या फिर आपके पास ऑलरेडी है, आप या कुछ भी और लगता है न्यूज़, आप उसको कमेंट में लिख सकते हैं। और एक डिस्क्लेमर देना चाहूँगा, ये मेरी एनालिसिस थी, मेरी थिंकिंग थी, मेरी सोच थी, मेरा रिसर्च था। आप खुद का एनालिसिस करें, खुद का रिसर्च करें, खुद, खुद का दिमाग लगाएं, उसके बाद ही पैसा लगाएं, किसी के बोलने पे ना लगाएं, क्योंकि पैसा आपका है, प्रॉफिट लॉस आप ही को होगा, इसलिए सोच समझ के अपना इन्वेस्टमेंट करें।
तो ये एक Disclaimer था। उसके अलावा मेरा एक Telegram Channel है जहाँ पर मैं Free के intraday Future Option Swing Trading के कॉल देता हूँ, बिल्कुल Free है, आप चाहे तो ज्वाइन कर सकते हैं। उसका लिंक अपने यूट्यूब चैनल का डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ पर जो भी कॉल दिए जाते हैं केवल education purpose के लिए। इस तरीके से ये वीडियो मैं खत्म करता हूँ। यदि आप ADANI WILMAR share में investment करते हैं तो ये शेयर आपके लिए प्रॉफिटेबल रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।